हेलो दोस्तो मेरे चैनल ग्रीन गैलरी में आप सभी का स्वागत है तो आज हम कुछ बेकार पड़े समान में नए पोदे उगाने वाले हैं तो जले शुरू करते हैं मैंने कुछ कटिंग्स मंगाई थी पोदो की ताकि मैं नए प्लांटर में लगा सकूँ यह मेरे चाचा जी है तो यह फुलवारी मोस रोज इनको बोलते हैं यह पीले फुलो वाले हैं यलो फ्लावर इनमें आएंगे यह देके कटिंग दे रहे हैं चाचा जी हमारे कर दो प्लांट लगाओंगी और मैंने इसमें मट्टी और थोड़ी सी खाद मिक्स कर लिया और जो मेरे पास जो भी फालतु के बेकार जो समान पड़े थे कप वगेरा सब मैंने मट्टी वर दिया कुछ ना कुछ प्लांट उनमें मैं लगाई लूँगी और मेरे पास एक प्लांटर था जो तूट गया तो मैं उसको साइड कैरेट के साइड में रखके उसमें भी एक प्लांट लगा दूँगी यह देखे यह प्लांटर मेरे से तूट गया था तो मुझे इसको फैकने काम नहीं करा विल्कुल भी मैं इस केरेट के कोने में ही रख दूँगी ताकि ये जुड़ा रहे मटी के दवाब से और इसमें मैं कोई पोदा लगा दूँगी मैं इसको जोडने के कोजिस कर रही हूं मटी वरके मैं इसमें एक पोदा लगाऊंगी अब यह देखो यह जुड़ चुका है प्लांटर अमें इसमें एक मिट्च का पोदा लगाऊंगी इसमें पोदा लगा के थोड़ा सा कैप करके पोदा लगा दूँगी फिर उपर से मटी डाल दूँगी इसके उपर ताकि यह मजबूती से खड़ा रहे और इसी कैडरट में मैं दो ऐलोभे रहा लगा दूँगी जो बड़े बड़े एलोभे आहें 220 तो इसलिए इस केरट में मुझे कुछ पोदे लगाने हैं मैं इन में अलोवेरा हुगा कर और फिर इसमें कुछ टमाटर के बीज और लाल मीड़ के बीज डाल दूंगी जब इसके जब चूटे-चूटे निकलेंगे तो मैं उसकी अपडेट भी आपको धूंगी आपी मैंने टमाटर डाल दिया है और उसके बाद में मिर्च भी इसी कैरट में डाप दोगा है मेरे पास लाल मिर्च थी तो सुखी हुई लाल मिर्च के मैंने तोड़के टुकड़कर करके और उसके बीज इसमें मटी में छिड़क दिया है दोनों साइडों में और यह बहुत ही सिंपल तरीका है मिर्च भाने का मिर्च के पोदे और टमाटर भाने का बहुत ही सिंपल तरीका है लीकी जहांते सारे पोदे लगाने से उग जाते है बाइशन पिछ जयादा नहीं हो गया है मतलब कुछ भी तो आज के लिए इतना ही और बिलते हैं अगली वीडियो में और मैं आपको इन प्लांटों की अपडेट देती रहूंगी जैसे ही कितने बड़े होएंगे कब निकलेंगे इसके साथ अगली वीडियो मिलते हैं बाइबाई झाल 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 झाल